रामायन के अधिकांश विवरन बताते हैं कि रावन की बहन शूरपनखा को राम में कोई दिल्चस्पी नहीं थी। लेकिन वालमी की रामायन में बताया गया है कि शूरपनखा ने राम से संपर्ख किया, लेकिन उन्होंने सीता के लिए उसे अस्वीकार कर दिया। इसके बाद शूरपनखा ने लक्षमन को प्रपोच किया, लेकिन उन्होंने भी उसे अस्वीकार कर दिया। शूरपनखा की पहली शादी दुष्टबुधी राक्षस से हुई थी, जिसने रावन से बहुत लाब उठाया, लेकिन उसके लालच ने रावन को क्रोधित कर दिया और उसने उसे मार डाला। दुष्टबुधी राक्षस की मृत्यु से व्याकुल शूरपनखा को एहसास हुआ कि केवल राम ही रावन को मार सकते हैं। इसलिए जब लक्षमन ने उसकी नाक काद दी, तो उसने बदला लेने के लिए रावन को सीता का अफरन करने के लिए उकसाया। ये बच्चों के लिए एक आदर्श रामायन कहानी है।